नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहले सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की मांग तेज हो गई है और बहुत सारे विद्यार्थी आज बहुत दूर दूर के जिलों के भी प्रयागराज आ रहे हैं। लोक सेवा आयोग में धरना प्रदर्शन करेंगे। यह आंदोलन ग्यारह बजे शुरू होगा लोक सेवा आयोग के परिसर में। प्रतियोगी छात्र मोर्चा की तरफ से ये धरना प्रदर्शन हो रहा है और विद्यार्थी इस बार का जो धरना प्रदर्शन है उसको काफ़ी व्यापक रूप में करने की योजना बना रहे हैं। योजना ये भी है कि चेयरमैन से मुलाकात हो और उनसे किए गए वादों की बात की जाए। इसके बाद में दूसरी सूचना है IBPS क्लर्कों की भर्ती की। आज इसकी लास्ट डेट है जो क्लर्कों की भर्ती आई थी, इसके बारे में मैंने बहुत सारी वीडियोज़ बनाए और आप लोगों को बताया था। और आज यानी कि नौ तारीख इसकी लास्ट डेट है और शाम को पाँच बजे तक है, तो इसे आप लोग देख सकते हैं। लिखा बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान institute of banking personnel selection IBPS का क्लर्क भर्ती के लिए आज आवेदन की आखिरी तारीख है। इच्छुक उम्मीदवार www.ibps.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। किसी भी विषय से ग्रेजुएट उम्मीदवार इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। आयु की न्यूनतम सीमा 20 वर्ष और अधिकतम 28 वर्ष निर्धारित की गई है। एस सी एस टी उम्मीदवार को आयु में पाँच वर्ष की छूट, ओबीसी को तीन वर्ष की छूट दी जाएगी। इसके, इस एग्जाम को देने के बाद में एक स्कोर कार्ड मिलता है और उसके बाद में जो सरकारी बैंक होते हैं, राष्ट्रीयकृत बैंक होते हैं, उनमें चयन किया जाता है। एक और सूचना समाचार पत्रों में है आज के सीबीएसई की। लिखा सीबीएसई सीटेट परीक्षा के आवेदन में सुधार का मौका दस्तक। और केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने central teacher eligibility test CTET के आवेदन फॉर्म में आवेदक बृहस्पतिवार 10 अक्टूबर तक सुधार कर सकते हैं। बोर्ड के अनुसार इस स्थिति के बाद किसी भी स्थिति में उन्हें सुधार करने का मौका नहीं दिया जाएगा। सुधार की प्रक्रिया पूरी होने के बाद में नवंबर के तीसरे हफ्ते में एडमिट कार्ड डाउनलोड किए जा सकेंगे। सीबीएसई की सीटेट परीक्षा आगामी 8 दिसंबर को आयोजित की जाएगी। आवेदन प्रक्रिया समाप्त होने के बाद सीबीएसई ने बीते 4 अक्टूबर को आवेदकों को अपने आवेदन में सुधार करने की सुविधा दी है। तो आप लोग इन चीज़ों में सुधार कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है अपना नाम, माता का नाम, पिता का नाम, जन्म तिथि, श्रेणी, परीक्षा सेंटर के पहले विकल्प, विषय, भाषा इत्यादि, ये सब चीज़ें आप अपने आवेदन में सुधार सकते हैं। और इसके बाद में अगली सूचना है टीईटी NOTIFICATION की। टीईटी की एग्जाम डेट तो आपको मालूम हो ही चुका है, 22 दिसंबर को इसकी परीक्षा। लगातार विद्यार्थी पूछ रहे थे कि सर इसके आवेदन कब से लिए जाएंगे, तो ऐसी चर्चा है कि जो इसके जो आवेदन है वो कल या परसों में NOTIFICATION आ जाएगा और सोमवार से इसके आवेदन लेना शुरू हो जाएगा। तो यानी कि 2-3 दिनों के अंदर ही आपका जो टीईटी 2019 का जो NOTIFICATION है वो आ जाएगा। बेफिक्र रहें, हर जगह से ये प्रक्रिया ये प्रक्रिया पूरी हो गई है और इसकी सभी औपचारिकताएं पूरी हो गई हैं। तो एक या दो दिन में यानी कि कल या परसों ही इसका जो NOTIFICATION है वो आ जाएगा, आज तो नहीं आएगा। इसके बाद में एक और सूचना है, स्वास्थ्य विभाग से 1400 भर्ती निकली हुई है, अलग-अलग पदों के लिए हैं और आप लोग अपनी योग्यता के अनुसार स्वास्थ्य विभाग की इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये जो भर्ती निकली हुई है ये Uttar Pradesh national health mission NHM UP की तरफ़ से निकली हुई है और 8 अक्टूबर को इसका NOTIFICATION आया है। और इसमें पदों की संख्या अगर आपको देखनी है तो ये देख लीजिए, लिखा चौदह सौ प्लस पोस्ट है। पोस्ट कौन कौन सी है? Block account manager, medical officer, registry assistant, counsellor, social worker and other various post. तो इसका जो NOTIFICATION है वो आप लोग डाउनलोड कर लें और उसके बाद में आप अपनी योग्यता के अनुसार आवेदन करें। अलग अलग पदों के लिए अलग अलग योग्यता भी मांगी गई है। लिखा है क्लास बारहवीं पास होना चाहिए या डिग्री होना चाहिए, कुछ में डिप्लोमा मांगा गया, कुछ में कुछ सर्टिफिकेट्स इत्यादि मांगे गए हैं। वैसे ये इसका ऑफिशियल NOTIFICATION है, इसमें दिया हुआ है यही सब बातें जो मैंने आप लोगों को बताई हैं। तो ये धुंधला होगा, आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन आप लोग ये इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर जाइए और देख लीजिए। तो ठीक है दोस्तों, आज कोई बड़ी अपडेट्स नहीं है और जो भी अपडेट्स होंगी वो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से दूंगा। दोपहर की न्यूज़, LT GRADE की क्या हुआ क्या नहीं हो रहा है वो भी आपको जानकारी मिलती रहेगी। लेकिन बेहतर होगा अगर आप प्रयागराज में रहते हैं तो लोक सेवा आयोग जरूर पहुँचें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।